दोस्तों, हमारे किसी एक सब्सक्राइबर कहना है कि मैं अभी wordpress सीख ही रहा हूँ, मैंने wordpress पे ब्लॉग बनाया है। मेरा एक प्रश्न है कि मेरे साइट की थीम के अंदर या wordpress के अंदर साइट का background color चेंज करने का फंक्शन नहीं है। मुझे एक थीम पसंद आ रही है, लेकिन उसके अंदर जो साइट का background color होता है उसमें बदलाव करने का कोई भी फंक्शन फीचर नहीं है, तो ये मैं कैसे करूँ, आखिर क्या यूज करूं जिसके द्वारा मैं साइट के background color को चेंज कर सकूं wordpress site के अंदर। ये वेबसाइट है या ब्लॉग है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको css code की हेल्प से बताएंगे कैसे आप wordpress में css code implement करके वो फंक्शन को ला सकते हैं, साइट के background के कलर को बदल सके। यानी कह सकते हैं कि आप साइट के background color जो रखना चाहे वो रख सकते हैं। मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, बस आपको वो css code implement करना है साइट के अंदर। तो कैसे background color चेंज करते हैं विदाउट प्लगइन द्वारा wordpress site के अंदर, तो जानने के लिए, सीखने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं basiccomputerhindi। तो सबसे पहले आप wordpress के डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाइए। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर अपीयरेंस मिलेगा एंड यहाँ पर थीम ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर थीम आ जाएगी। आपको यहाँ पर इंस्टॉल थीम पर कस्टमाइज बटन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक कीजिए। अगर दोस्तों आपकी थीम के अंदर कलर का फंक्शन है तो वहां पर background color चेंज करने का भी फंक्शन मिल जाएगा। अगर वो नहीं है या काम नहीं कर रहा फंक्शन तो आप css code की हेल्प से ऐसा कर सकते हैं। बस आपको एक कोड डालना है, बड़ा छोटा कोड है, और आप जो कलर सेट करना चाहते हैं background में साइट के वो आप कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर एडिशनल css पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक कोड को इम्प्लीमेंट करेंगे और उस कोड की हेल्प से जो कलर सेट करना है वो आप कीजिए। ठीक, तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे पहले बॉडी, ठीक है, बॉडी का background color चेंज करना है मैं, है ना, तो बॉडी हम टाइप करेंगे एंड यहाँ पर एंड स्पेस देंगे और यहाँ पर करली ब्रैकेट्स ओपन करेंगे। तो यहाँ पर हम शिफ्ट दबा के ओपन करते हैं और एंटर कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको टाइप करना है background डैश कलर, फिर आपको यहाँ पर कॉलन लगाना है। फिर आप यहाँ पर कौन सा कलर रखना चाहते हैं, मैं रखता हूँ यहाँ पर ब्लू एंड यहाँ पर सेमी कॉलन लगा के इसे बंद कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, साइड के background में ब्लू कलर आने लगा। दोस्तों आपके मन में सवाल चल रहा होगा ये तो ब्लू आ रहा है, मुझे मनपसंद का कलर चाहिए, तो आप यहाँ पर कलर पिकर यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो इंटरनेट पे आपको टूल मिलेगा कलर पिकर, कलर पिकर। तो नीचे आना है दोस्तों, यहाँ पर कलर पिकर, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर काफ़ी सारे टेम्पलेट मिल जाएंगे। तो आपको किस तरह का कलर चाहिए यहाँ से आप डिसाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो आप डबल कलर भी ले सकते हैं, सिंगल कलर भी ले सकते हैं, जैसा आपको चाहिए वैसा आप ले सकते हैं। ठीक, तो दोस्तों आपको कौन सा कलर पसंद आ रहा है इनमें से आप डिसाइड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर कन्वर्ट है, आरजीबी है, है ना, तो कैसा आपको कलर चाहिए, चार्ट चाहिए तो चार्ट से आप कलर ले सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे चार्ट मिल जाएगा, है ना, ये देखिए, है ना।
ये देखिए, ठीक। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक कलर ले लेता हूँ, मैं ले लेता हूँ यहाँ पर ये कलर ले लेता हूँ, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर मैं ये कलर ले लेता हूँ। इसके कोड को आपको कॉपी करना है, ठीक है। जितने भी आएंगे उसके कोड को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद फिर से जाएंगे और यहाँ पर कोड को आपको इम्प्लीमेंट कर देना है। ये देखिए यहाँ पर ये कलर चेंज हो गया। अगर आपको ये भी पसंद नहीं आ रहा तो आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मल्टीपल कोड मिल जाएंगे, जैसा आपको चाहिए वैसा आप ले सकते हैं। काफ़ी सारे कलर है इसके अंदर, जैसे कि आपको ये कलर पसंद आ रहा है, ये आ रहा है, तो इसके कोड को कॉपी करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए, है ना, ये देखिए, ये background color चेंज हो गया। तो दोस्तों जब आपकी थीम के अंदर कलर फंक्शन नहीं है background color चेंज करने का, तो आप इसकी हेल्प ले सकते हैं। अगर आपको gradiant color डालना है तो आपको टैग को चेंज करना होगा। आपको टैग डालना है दोस्तों, ये वाला, यहाँ पर आप डालेंगे tag background image colon linear dash gradient, और फिर आप जो भी आप लिखना चाहे कर सकते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पर रखना है, आ, मुझे रखना है स्काई ब्लू और यहाँ पर रेड। ये देखिए यहाँ पर ये दोनों मिक्स हो गए, ये gradiant color बन गया। ये देखिए, ये देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए, है ना, ये देखिए ऊपर नीचे। तो आप gradiant color भी डाल सकते हैं। और कुछ रखना है, जैसे कि मुझे रखना है यहाँ पर ऑरेंज रख देता हूँ, ऑरेंज ये है, तो देखिए ऑरेंज हो जाएगा ये। इसको थोड़ा बैक ले लेते हैं, ये है ऑरेंज। ये देखिए यहाँ पर स्काई ब्लू ऑरेंज में ये मिक्स हो गया, ये देखिए, है ना। तो आप gradiant color भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको कोई फंक्शन फीचर नहीं है थीम के अंदर background color डालने के लिए, gradiant color डालने के लिए, तो आप css code की हेल्प ले सकते हैं। जैसे ही आप पब्लिश करेंगे आपके साइड में ये अप्लाई हो जाएगा। हम दिखा देते हैं आपको, रिफ्रेश करेंगे, ये देखिए साइट के अंदर ये अप्लाई हो गया। एंड यहाँ पर देखिए ये हो गया, ये देखिए ना, दो दो कलर आ रहे हैं। सिंगल रखना है सिंगल रखिए, कोड करना है तो कोड की हेल्प भी ले सकते हैं आप, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। ये कोड है, ये आप कलर पैकर टूल की हेल्प लेकर कोई भी कोड को जनरेट करके उसमें इंप्लीमेंट कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की और हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद।